हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Digi Bharat, मैं हूं सोनू कुमार। दोस्तों आज मैं आपके लेकर आ गया हूं एक इंटरेस्टिंग वीडियो। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो मैंने सेटअप बिल्ड किया था, जो आप हमारे पीछे सेटअप देख रहे होंगे, इसमें मैंने सिर्फ एसएसडी कार्ड लगाया था जो कि पाँच सौ जी बी का था। उस समय थोड़ा सा बजट का प्रॉब्लम आ रहा था, इसलिए मैंने इसमें सिर्फ एसएसडी कार्ड लगाया था। उस समय मेरा काम चल जाता था। लेकिन अब क्या हो रहा है कि जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा वीडियो का काम है, तो इसको रखने के लिए हमें काफ़ी ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत पड़ रही है और हमारा जो एसएसडी कार्ड है वो लगभग फुल हो चुका है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर एक hard disk परचेज किया है जो कि Seagate कंपनी का है। इसका नाम है Seagate Barracuda, जो कि एक टेराबाइट का है। तो इसी के बारे में आपको डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कितना प्राइस हमें पड़ा, इसमें आपको कितना स्पीड देखने को मिल जाता है और इसको हम किस तरह से इंस्टॉल करते हैं अपने कैबिनेट में। सारा प्रोसेस आपको मैं इस वीडियो में कंप्लीट दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बता दूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि इसी तरह के वीडियो मैं हमेशा आपके लेकर आते रहता हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज हमारे पास है Seagate की तरफ से आने वाला Seagate Barracuda H D D SATA one terabyte का ये hard drive. जैसा कि आप देख रहे होंगे, अगर मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो काफ़ी बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है। बैक साइड आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक स्टिकर चिपकाया हुआ है जिसमें आपको प्रोडक्ट्स कोड्स देखने को मिल जाते हैं, प्रोडक्ट नेम मिल जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि H D D Seagate SATA one terabyte Barracuda ये hard drive है। और नीचे की तरफ आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको मैन्युफैक्चरिंग बताया गया है कि कहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग हुआ है। जैसा कि आप यहाँ पे लिखा हुआ देख रहे होंगे, ये थाईलैंड में बना हुआ है, चाइनीज माल नहीं है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे। अगर प्राइस की बात करूँ तो यहाँ पे आपको जनवरी 2021 के हिसाब से एमआरपी दिया गया है पैंसठ सौ रुपया। लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैंने इसको अमेजन से परचेज किया था तो वहाँ पे हमें बत्तीस सौ रुपया में मिला है और ये बहत्तर सौ आर पी एम पर रोटेट करता है, जिसकी स्पीड आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल जाती है। तो चलिए मैं इसको प्लास्टिक से बाहर निकालता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि हमारा hard drive कैसा है। तो देखिए, जैसे ही मैंने इसको प्लास्टिक से बाहर निकाला तो आप देख पा रहे होंगे इसकी क्वालिटी आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल जाती है। इसमें तो ज़्यादा कुछ आपको बताने के लिए है नहीं। यहाँ पे आपको Seagate का ब्रांडिंग लोगो देखने को मिल जाता है, साथ में यहाँ पे barracuda लिखा हुआ है और नीचे की तरफ आप देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक टेराबाइट इसका स्पेस देखने को मिल जाता है। कुछ बारकोड्स और कुछ और यहाँ पे आपको डिटेल्स देखने को मिल जाते हैं। बैक साइड आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको एक छोटा सा चिप देखने को मिलता है और उसके नीचे आप देख रहे होंगे यहाँ पे मोटर लगा हुआ है जिसको कनेक्ट किया गया है। तो एक कुछ इस तरह का इसका डिजाइनिंग है जैसा कि आप देख रहे होंगे। अब चलिए मैं इसको अपने कैबिनेट में लगाते हैं, हम किस तरह से सेट करते हैं मैं आपको सारा चीज़ आपको इस वीडियो में दिखाता हूँ कि किस तरह से साटा केबल से हम इसको कनेक्ट करेंगे, किस तरह से हम इसमें पावर देंगे, सारा चीज़ मैं आपको कंप्लीट दिखाने वाला हूँ। ऊपर की तरफ आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको पिंस देखने को मिल जाते हैं जिसमें आप साटा केबल्स और इसका पावर वाला केबल आप इजीली लगा सकते हैं। तो चलिए इंस्टॉल करते हैं अपने कैबिनेट में। तो देखिए यहाँ पे मैंने अपने कैबिनेट के बैक साइड को ओपन कर दिया कुछ इस तरह से, जैसा कि आप देख रहे होंगे। आपको कैबिनेट के साथ ही कुछ स्क्रू देखने को मिलता है जो कि मैंने रख रखा था पहले से। तो देखिए इस स्क्रू के माध्यम से हम hard drive को इसके अंदर फिट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे स्क्रू है और ये hard drive हमारा है। अब चलिए मैं इसको कुछ इस तरह से अंदर की तरफ लगा देता हूँ।
लगाने के बाद आप इसको चेक कर लें कि सही से बैठ चुका है या नहीं। उसके बाद साइड से आप इसको जो स्क्रू है उसको आप टाइट कर दें। आपको यहाँ पे साइड में अगर आप हाथ लगाते हैं तो आपको यहाँ पे छेद दिख जाएगा, जिसमें आप स्क्रू लगा के और इसको आप टाइट कर दें, अपने हाथ से ही टाइट कर दें। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें केबलिंग करते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम साटा केबल को कनेक्ट करते हैं। जैसा कि आप देख रहे होंगे आपको मदरबोर्ड के साथ यहाँ पे आपको साटा केबल्स देखने को मिल जाता है। हमें भी मदरबोर्ड के साथ ही साटा केबल्स देखने को मिला था, जो कि दो साटा केबल थे। तो एक साटा केबल को आपको कुछ इस तरह से कनेक्ट करना है। देखिए जो साटा पोर्ट्स है उसमें हमने साटा केबल्स को लगा दिया, वो छोटा होगा और उसमें एक कट का आपको एल शेप डिजाइन दिया होगा, उसी तरह से आप उसको लगाइएगा तभी वो सही बैठेगा, नहीं तो टूट जाएगा। तो सबसे पहले आप उसका कटिंग देख लीजिएगा, उसके बाद आप उसको कुछ इस तरह से इजीली फिट कर सकते हैं। फिट करने के बाद आप जो भी कैबिनेट में जो छिद्र दिया गया है उसके माध्यम से आप सामने की तरफ आप इसका केबल लेके चले जाएं और जो मदरबोर्ड में जहाँ पे साटा का पोर्ट है वहाँ पे आप इस, इसको इजीली उसी तरह से कनेक्ट कर सकते हैं जैसे आपने यहाँ पे hard drive में कनेक्ट किया। तो देखिए साटा केबल हमारा कुछ इस तरह से यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अब हमें सिंपली कुछ नहीं करना, अब बस हमें hard drive में पावर देना है। तो पावर देने के लिए जो पीएसयू में यहाँ पे आपको बहुत सारे केबल्स दिख रहे होंगे, इसमें जो आपने फैन में जो पावर देने के लिए केबल इस्तेमाल किया था उसी केबल को आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको पोर्ट्स देखने को मिल जाता है, जो कि एल शेप में ए भी है। आपको कुछ इस तरह से यहाँ पे लगा देना है। आप इसके बैक साइड आप यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे लिखा हुआ आपको मिल जाता है साटा। तो आप ये चीज़ पहले देख ले, अगर उस पर साटा लिखा हुआ है यानी कि आप उसको hard drive में लगा सकते हैं। यहाँ पे आपको कंफ्यूजन का कोई बात नहीं, सारा चीज़ आपको आपके वायर या आपके स्लॉट पे लिखा हुआ ऑलरेडी मिल जाता है। अब जो भी यहाँ पे वायरिंग आप देख रहे होंगे इसको मैं फिर से टाइट कर देता हूँ और टाइट करने के बाद मैं इसको फिर से बैक कैबिनेट को लगा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने अपने बैक कैबिनेट को लगा दिया। उसके बाद यहाँ पे जो हमारा फ्रंट का ट्रांसपेरेंट ग्लास है उसको भी मैं यहाँ पे टाइट कस देता हूँ। कसने के बाद आप चलिए मैं आपको सिस्टम ऑन करके दिखाता हूँ कि जो हमारा ड्राइव है वो रीड कर रहा है या नहीं। तो देखिए मैं मैंने जैसे ही सिस्टम को ऑन किया तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको ड्राइव नहीं दिखा रहा होगा। यहाँ पे आपको ड्राइव नहीं दिखाएगा, आपको हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे इसलिए नहीं दिखाएगा कि जो आपने ड्राइव अभी ऑलरेडी लगा रखा है वो ड्राइव अभी अनलोकेटेड मोड में है, उसको आपको लोकेट करना होगा। उसको आप पार्टीशन करिएगा, उसको लोकेट कीजिएगा, उसके बाद ही वो आपको शो करेगा। तो उसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी, या अगर आप सिस्टम से करना चाहते हैं डायरेक्ट तो आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं। तो अगर आप पार्टीशन करने अगर आपको नहीं आता तो आप हमें कमेंट्स करें, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पार्टीशन करने के लिए भी आपको डिटेल में सिखा दूंगा कि आप अपने hard drive को किस तरह से पार्टीशन कर सकते हैं, किस तरह से उसको मर्ज कर सकते हैं, सारा चीज़ आपको कंप्लीट मैं उस वीडियो में बता दूंगा। अगर आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट्स करें। इस वीडियो में मैंने आपको टोटली ये बता दिया कि जो हमारा इंटरनल hard drive था उसको हम अपने कैबिनेट में किस तरह से लगाते हैं और मैंने कौन सा hard drive परचेज किया, कितना प्राइस लगा, सारा डिटेल मैंने आपको कंप्लीट इस वीडियो में बता दिया। तो कैसा लगा ये वीडियो? उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताई। सबसे पहले तो मैंने आपको अनबॉक्स करके दिखाया कि हमारा जो hard disk है वो कैसा है, उसकी बिल्ड क्वालिटी कैसा है। उसके बाद मैंने उसके प्राइस के बारे में आपको डिटेल में बता दिया कि कितना में हमें पड़ा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि तैंतीस सौ रुपया में हमें मिला है अमेजन से। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से जाके इसको डायरेक्टली परचेज करना चाहते हैं तो परचेज कर सकते हैं। और उसके बाद मैंने आपको बताया कि किस तरह से अपने सिस्टम में इसको आप लगा सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पूरा सिस्टम ओपन करके दिखाया कि किस तरह से हम इसको लगाते हैं अपने सिस्टम में। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि इसी तरह की वीडियो मैं हमेशा आपके लेकर आते रहता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।